Hello everyone, welcome to my channel. आज हम घर के सामान से बर्फ़ी बनाकर तैयार करेंगे जो उपवास में भी काम आएगी। उसके लिए हमने घर का ही सामान लिया है। सामान में सबसे पहले एक कप दूध, एक कप मावा, काजू बादाम, पिस्ता, इलायची पाउडर, चीनी और एक कप नारियल का बुरादा। एक थाली में हम घी लगाकर एक तरफ रख देंगे। इसमें हम बर्फ़ी जमा कर तैयार करेंगे। अब गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें सबसे पहले हम दूध डाल लेंगे। दूध में उबाल आ जाने पर हम उसमें चीनी डालेंगे। दूध में उबाल आ चुका है, उसमें हम एक कप चीनी डाल देंगे। जब तक चीनी दूध में घुल जाएगी तब तक हम इसको चलाते रहेंगे। चीनी घुल जाने के बाद हम इसमें मावा डालेंगे, जिससे ये गाढ़ा हो जाएगा। चलाते हुए हमने चीनी को दूध में मिक्स कर लिया है। चीनी दूध में अच्छी तरह से मिक्स हो गई है। इसमें हम एक कप मावा डाल देंगे। मावा डालकर हम इसको बराबर चलाएंगे। इसमें मावे को भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये बर्फ़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और जल्दी ही बनकर तैयार हो जाती है। हम इसको कभी भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। इस तरह से हमने इसको चलाते हुए इसमें मिक्स कर लिया है। अच्छी तरह से मिक्स हो जाने पर हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट डाल देंगे, बादाम और काजू जो हमने कूट कर रख लिए थे, या काट कर रख ले या फिर पीस ले। उसके बाद हम इसमें नारियल का बुरादा डाल देंगे और इसको अच्छे से मिलाते हुए इस तरह से मिक्स कर लेंगे। ये बर्फ़ी जल्दी ही बनकर तैयार हो जाती है और बहुत ही आसानी से हम इसको बना लेते हैं। इस तरह से चलाते हुए हम इसको मिक्स करेंगे। ये दानेदार बर्फ़ी बनकर तैयार हो जाएगी। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें एक चम्मच इलायची पाउडर डाल देंगे, जिससे खुशबू अच्छी आएगी। इसको इस तरह से मिक्स करते जाएं, जब तक ये सूख ना जाए तब तक हम इसको चलाते रहेंगे।
इस तरह से चलाते हुए हम इसको तैयार करेंगे। अगर आपको मेरी ये बर्फ़ी पसंद आए, आप like करें, share करें और चैनल पर नए हैं तो subscribe करें। हमने इसमें एक चम्मच इलायची पाउडर भी डाल दिया है। इसको भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके हम इसको थोड़ा ठंडा करेंगे। फिर जिस थाली में हमने घी लगाया था उसमें इसको फैला लेंगे। इस तरह से ये बनकर तैयार हो गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। गैस बंद करके हम कढ़ाई को नीचे उतार कर एक प्लेट या थाली में इस तरह से फैला लेंगे। सभी मिश्रण को हमने थाली में डाल लिया है और इसको एक बराबर करके हम इस थाली में इसको फैलाएंगे। कढ़ाई को हटा देंगे। इस तरह से एक बराबर करते हुए हम इसको फैला लेंगे। इस तरह से एक बराबर कर लें और चारों तरफ से हम इसको चाकोर बना लेंगे। पहले हम फैलाएंगे, फिर हम इस तरह से इसको समेट देंगे और इस तरह से ये बर्फ़ी सब बनकर अच्छी तरह से तैयार हो जाएगी। इस तरह से चारों तरफ से हमने बीच में इसको कर लिया है, जिससे सभी पीस अच्छे से कटे, कोई भी पीस इधर उधर खराब ना हो। इस तरह से करते हुए हम इसको अच्छे से फैलाएंगे। फिर हम इसमें पिस्ता डाल देंगे, जो हमने तोड़कर या काट कर जैसे भी आपको पसंद हो उस तरह से कर ले। जिस तरह से आपके पास टाइम हो उसी तरह से आप बनाकर इसको तैयार कर लें। या एक चम्मच लेंगे, उसमें हम घी लगाकर इसको बराबर कर लेंगे। इस तरह से ऊपर से भी इस तरह से इसको बराबर करेंगे। फिर हम इस पे पिस्ता डाल देंगे। चम्मच की हेल्प से हमने इसको बराबर कर लिया है। अब हम पिस्ता लेंगे और इस पर इस तरह से डालकर हाथों से उसको दबा देंगे, जिससे इसमें वो चिपक जाए। इस तरह से हाथों की हेल्प से इसे दबा दें। ये बर्फ़ी जल्दी बनकर तैयार हो जाती है और इसमें हमें कोई भी मेहनत नहीं करनी पड़ती, जल्दी ही ये तैयार हो जाती है।
आप इसकी मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं, जिस हिसाब से आप बनाएंगे उससे सामान की मात्रा कम और ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। चीनी भी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, ज़्यादा मीठा खाते हो तो ज़्यादा चीनी ले ले। इस तरह से ये बर्फ़ी को बनाकर तैयार करेंगे। दो घंटे के लिए हमने इसको ठंडा होने के लिए रख दिया था। अब ये ठंडी हो चुकी है। अब हम इसको काट लेंगे। आप किसी भी तरह से इसको काट ले। मैं सिंपल बर्फ़ी की तरह ही इसको काट रही हूँ। दोनों तरफ से इसको काट कर अच्छी तरह से तैयार कर ले। एक तरफ से हमने काट दी है, अब हम दूसरी तरफ से भी इसी तरह से इसको काट कर तैयार करेंगे। बर्फ़ी बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है। इस तरह से हमने इसको काट लिया है। अब हम एक प्लेट लेंगे और इन पीस को निकाल कर उसमें रख देंगे। इस तरह से पीस आसानी से निकल गए। अब हम इनको इसमें रख देंगे। प्लेट में अच्छी तरह से लगा लें। एक एक पीस को हम अच्छी तरह से निकाल कर प्लेट में रखेंगे। आप किसी भी ट्रे, प्लेट या जिसमें आप सर्व करें उसमें आप इसको लगा सकते हैं। किसी भी तरह से आप इसको तैयार करके प्लेट में लगा सकते हैं। हमने कुछ इस तरह से लगाकर इसको तैयार करेंगे। अच्छी तरह से हमने प्लेट में इसको लगा लिया है। अब कुछ पीस ज़्यादा हैं तो इसके किनारे पर हम उनको रख लेंगे। कुछ को हम दूसरी प्लेट में लगाकर रख देंगे। इस तरह से बर्फ़ी बनकर तैयार हो गई है। आप भी जब चाहें इसको बना सकते हैं और बनाकर भी देखिए आपको ये कैसी लगी, comment करके बताएं। आप लोग comment नहीं करते, इसीलिए आप देखकर comment ज़रूर करें, जिससे हम उसका जवाब आपको दे देंगे। इस तरह से हमने बर्फ़ी तैयार कर ली है। जब भी मेहमान आए जल्दी से इसको हम बनाकर तैयार कर सकते हैं और ये कम टाइम में बनकर तैयार हो जाती है। नारियल की जगह हम इसमें दूसरी चीज़ें भी डाल सकते हैं, जैसे मूंगफली, साबूदाना, Dry fruits, किसी भी तरह से इन बर्फ़ी को बना सकते हैं। बनाने का तरीका यही होगा। अब हमने बर्फ़ी को तैयार कर लिया है। अब ये सर्व करने के लिए तैयार है।
आप इसे किसी भी तरह से तैयार करके सर्व कर सकते हैं। हमने कुछ इस तरह से इसको बनाकर तैयार कर लिया है और नज़दीक से भी आपको दिखा दिया है। बर्फ़ी बनकर तैयार।